नरेंद्र मोदी तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं। एनडीए गठबंधन के संसदीय दल की बैठक में सर्वसम्मति से इस पर फैसला लिया गया है। कल यानी कि रविवार 9 जून को नरेंद्र मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे। दिल्ली में मोदी सरकार के शपथ ग्रहण की तैयारियां तेज हो गई हैं। इसको लेकर राष्ट्रीय राजधानी में सुरक्षा के कड़े इंतजाम पूरी तरह से दुरुस्त कर लिए गए हैं। राजधानी दिल्ली को हाई अलर्ट पर रखा गया है। राष्ट्रपति भवन में अभेद्य सुरक्षा के इंतजाम किए गए हैं। जमीन से लेकर आसमान तक सुरक्षा एकदम जबरदस्त है। इस दिन अर्धसैनिक बलों की पांच कंपनियां, एनएसजी कमांडो, ड्रोन और स्नाइपर्स के साथ कई लेयर की सिक्योरिटी रहने वाली है। दिल्ली को नो फ्लाइंग जोन घोषित किया गया है। ड्रोन उड़ाने, पैराग्लाइडिंग पर रोक लगा दी गई है। नौ और दस को दिल्ली में धारा एक सौ चौवालीस लागू की जाएगी। वहीं चप्पे चप्पे पर सुरक्षा बल की तैनाती कर दी गई है। राष्ट्रपति भवन की सुरक्षा कड़ी कर दी गई है। पीएम मोदी के तीसरे शपथ ग्रहण समारोह कार्यक्रम में भारत के साथ ही दुनिया के कई देशों के गणमान्य मेहमान शामिल होने वाले हैं। बांग्लादेश, श्रीलंका, मालदीव, भूटान, नेपाल, मॉरिशस और सेशेल्स के शीर्ष नेताओं के शामिल होने की उम्मीद है। शहर के लीला, ताज, आईटीसी मौर्या, क्लेरिजेस और ओबेरॉय जैसे होटल को पहले ही सुरक्षा के घेरे में ले लिया गया है। साथ ही शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने के दौरान होटल से आने और जाने वाले रास्तों पर भी सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं, ताकि विदेशी मेहमानों को किसी तरह की दिक्कत का सामना न करना पड़े। अधिकारियों ने बताया कि शपथ ग्रहण समारोह के लिए दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन के सदस्य देशों की गणमान्य हस्तियों को आमंत्रित किए जाने के मद्देनजर राष्ट्रीय राजधानी हाई अलर्ट पर रहेगी। समारोह के दिन दिल्ली पुलिस के स्वाट और एनएसजी के कमांडो राष्ट्रपति भवन और अलग-अलग अहम स्थानों के आसपास तैनात रहेंगे। शपथ ग्रहण के लिए दिल्ली में थ्री टियर सिक्योरिटी रहेगी। भारत ने नरेंद्र मोदी के शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने के लिए बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना, मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मोइजू, भूटान के प्रधानमंत्री शेरिंग तोबगे, मॉरिशस के प्रधानमंत्री प्रविंद जगन्नाथ और सेशेल्स के राष्ट्रपति वेवेल रामखेलावन को न्योता भेजा है। नेपाल के पीएम पुष्प कमल दहल प्रचंड भी शपथ ग्रहण में शामिल हो सकते हैं। दहल रविवार से भारत की तीन दिवसीय यात्रा पर रहेंगे। आपको बता दें कि बीजेपी के नेतृत्व वाले एनडीए ने लगातार तीसरी लोकसभा चुनाव में जीत दर्ज की है। चार जून को नतीजे घोषित होने के बाद शुक्रवार को एनडीए संसदीय दल की बैठक हुई, जिसमें नरेंद्र मोदी को संसदीय दल का नेता चुना गया था। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने पीएम पद के लिए मोदी के नाम का प्रस्ताव रखा था। इस प्रस्ताव पर एनडीए घटक दल के सभी नेताओं ने सहमति जाहिर की। इसके बाद मोदी ने राष्ट्रपति के समक्ष सरकार बनाने का दावा पेश किया। इसके साथ ही राष्ट्रपति ने नरेंद्र मोदी को 9 जून को सरकार बनाने का न्योता दिया। रविवार की शाम करीब सात बजकर पंद्रह मिनट पर मोदी सरकार का शपथ ग्रहण समारोह है। लोकसभा चुनाव के नतीजों में एनडीए को दो सौ बानवे सीटें जबकि इंडिया गठबंधन को दो सौ चौंतीस सीटें मिली हैं। इसमें से बीजेपी को 240 और कांग्रेस के खाते में निन्यानवे सीटें आई हैं। फिलहाल इस खबर में इतना ही।